प्रभात बच्चों, मैं आपकी हिंदी की अध्यापिका आशिमा महाजन आज क्षितिज भाग वन के काव्य खंड के सवैये रसखान पाठ को लेकर आपके सामने फिर से प्रस्तुत हुई हूँ। पहले रसखान जी का कवि परिचय जान लें। कोमलकांत ब्रज भाषा में रचित रसखान जी की कविता स्वाभाविकता के गुण से परिपूर्ण है। हिंदी साहित्य और ब्रज भाषा की सेवा करने वाले कृष्ण भक्त मुसलमान कवियों में रसखान सबसे आगे गिने जाते हैं। जी हाँ बच्चों, रसखान कृष्ण भक्ति काव्य के सुप्रसिद्ध कवि हैं, जिनका जन्म सन 1548 ईस्वी में राजवंश से संबंधित दिल्ली के एक समृद्ध पठान परिवार में हुआ था। इनका मूल नाम सैयद इब्राहिम था। श्री कृष्ण की भक्ति के कारण भक्तजन इन्हें रसखान कहने लगे थे। यह श्री कृष्ण और उनकी लीला भूमि ब्रज की प्राकृतिक सुंदरता पर मुग्ध थे। रचनाएं जान लें। रसखान के द्वारा दो रचनाएं प्राप्त हुई हैं, एक सुजान रसखान और दूसरी प्रेम वाटिका। साहित्यिक विशेषताएं जानें। रसखान जी की कविता में भक्ति की प्रधानता है। इन्हें श्री कृष्ण से संबंधित प्रत्येक वस्तु प्रिय थी। इनकी कविता का आधार श्री कृष्ण का रूप, सौंदर्य, वेशभूषा, बांसुरी, बाल क्रीड़ाएं हैं। कोमलकांत ब्रजभाषा में रचित रसखान जी की कविता स्वाभाविकता के गुण से परिपूर्ण है। मुक्तक छंद शैली का प्रयोग इन्हें बहुत प्रिय है। बच्चों, आगे आप चार सवैये देखेंगे, यानी कि उन्होंने चार छंद लिखे हैं। हर छंद का अपना अपना महत्व है। पहले और दूसरे सवैये में कृष्ण और कृष्ण भूमि के प्रति रसखान जी का अनन्य समर्पण भाव दिखाई देगा। तीसरे छंद में कृष्ण के रूप सौंदर्य के प्रति गोपियों की मुग्धता का चित्रण किया गया है, जिसमें रसखान जी स्वयं कृष्ण का रूप धारण कर लेना चाहते हैं, जिसमें रसखान ने बताया है कि गोपियां जो हैं वो कृष्ण का रूप धारण कर लेना चाहती हैं। चौथे छंद में कृष्ण की बांसुरी की तान पर सारे ब्रजवासियों का कृष्ण के वश में होने का भाव व्यक्त हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं पहले सवैये की तरफ। पहला सवैया ध्यान से सुनिए बच्चों। मानुष हो तो वही रसखानी, बसो ब्रज गोकुल गांव के गवारन। जो पशु हो तो कहा बस, मेरो चरो नित नंद की धेनु मंजारन। पाहन हो तो वही गिरी, कोजो कियो हरिछत्र पुरंदर धारन। जो खग हो तो बसेरो करो मिली कालिंदी, कूल कदम्ब की डारन। पहले आप शब्द अर्थ जान लीजिए। मानुष, मानुष मतलब मैन यानी कि मनुष्य। संग, संग मतलब साथ। गवारन यानी कि ग्वालों।
पशु मतलब पशु, कहा बसु, क्या वश, नो कंट्रोल। देनु गायें, मंजारन इन बिटवीन जिसे आप कहते हैं बीच में, पाहन यानी कि पत्थर, गिरी पर्वत, हरि भगवान जी के लिए कहा है, गॉड कृष्णा के लिए, पुरंदर यानी कि इंद्र भगवान, खग पक्षी बर्ड, कालिंदी यमुना नदी की बात हुई है यहाँ पर, कालिंदी, कूल किनारा, कदम एक पेड़ है जमुना तट पर, डारन डालियों ब्रांचेस जिसकी बात आप करते हैं, ठीक है। अब आगे देखिए, मानुष हो तो वही रसखानी, बसो ब्रज गोकुल गांव के गवारन। मानुष हो तो, तो इसमें जो कवि है वो ये कामना करता है कि अगले जन्म में वो चाहे किसी भी रूप में धरती पर वापिस आए, पर वह ब्रज क्षेत्र में ही स्थान प्राप्त करे। तो इसके लिए उसने क्या-क्या उदाहरण दिए, देखिए रसखान जी कहते हैं, मानुष हो तो वही रसखानी, बसो ब्रज गोकुल गांव के गवारन, कि यदि मैं अगले जन्म में मनुष्य बनूं तो गोकुल गांव के ग्वालों के मध्य बसना चाहूंगा। यदि मैं पशु बनूं और मेरी इच्छा पूर्ण हो तो मैं नंद बाबा की गायों के बीच में चरना चाहूंगा। यानी कि कवि क्या इच्छा प्रकट कर रहा है कि अगले जन्म में मनुष्य के रूप में अगर जीवन पाए तो ब्रज क्षेत्र के गोकुल गांव में ग्वालों के बीच रहना चाहता है। यहाँ ग्वालों शब्द में आधा ग आएगा बच्चों, और ल के नीचे जो ऊ की मात्रा बनी है वो नहीं लगेगी। ग्वालों के बीच रहना चाहता है क्योंकि श्री कृष्ण उनके साथ रहे थे ना, और ग्वालों को उनकी निकटता बहुत अच्छी लगी थी, उनको ग्वालों को तो सौभाग्य प्राप्त हुआ था श्री कृष्ण की निकटता पाके। तो रसखान जी भी यही चाहते हैं, इसीलिए उन्होंने ये कहा है कि अगर मैं पशु बनूं और मेरी कोई भी इच्छा पूर्ण हो तो मैं नंद बाबा की गऊओं में गायें बनकर सदा चरूं। आगे कहता है पाहन हो तो, पाहन का मतलब मैंने आपको बताया पत्थर, कि यदि मैं पत्थर बनूं, मान लो अगर मुझे पत्थर भी बनना पड़ा तो मैं उसी पर्वत का पत्थर बनना चाहूंगा। किसका? जो कि वो हरि छत्र पुरंदर धारन, पुरंदर मतलब इंद्र, कहता है कि जिसे श्री कृष्ण ने अपनी उंगली पर धारण कर लिया था, और पुरंदर मतलब इंद्र का अभिमान तोड़ने के लिए उन्होंने शत्र के समान धारण कर लिया था गोवर्धन पर्वत को श्री कृष्ण ने, तो इसलिए पुरंदर यानी कि इंद्र की बात हुई है यहाँ पर। जो खग हो तो बसेरो करो, कि यदि मैं पक्षी बनूं तो बसेरो करो, मिली कालिंदी कूल कदम्ब की डारन। कूल मतलब किनारा, डारन मतलब डालियां, कालिंदी मतलब यमुना नदी की तट की बात करिए, यमुना नदी की, कि यदि मैं पक्षी बनूं तो यमुना के किनारे कदम्ब की डालियों पर ही बसेरा करूं।
अगर मुझे पक्षी बनना पड़ा तो मैं उस पेड़ की डाली पे बसेरा करना चाहूंगा जो यमुना नदी के किनारे कदम्ब के पेड़ है। तो भाव यही हुआ कि कवि किसी भी अवस्था में चाहता क्या है कि ब्रज क्षेत्र को त्यागना नहीं चाहता, वो वहीं रहना चाहता है। इसीलिए उन्होंने कहा है कि कवि गोकुल में ग्वालों के साथ रहना चाहता है, श्री कृष्ण के बाल सखा के रूप में ब्रजभूमि पर निवास करना चाहता है, नंद बाबा के पशु चराने की कामना करता है कि अगले जन्म में नंद बाबा की गायों में एक गाय बन जाए जिससे वो श्री कृष्ण की निकटता प्राप्त कर सके। बस कोमल सी उनकी ब्रज भाषा का प्रयोग हुआ है। बस सवैया छंद में यही बताया गया है। अब आगे बढ़ते हैं। या लकुटी अरु कामरिया पर राजती हूँ पुर को तजी डारो, आठू सिद्धि नवो निधि के सुख नंद की गाई चराई बिसारो। रसखान कबो इन आंखिन सो ब्रज के बन बाग तड़ाग निहारो, कोटि के कल दोत के दाम करील के कुंजन ऊपर वारो। तो इसमें या लकुटी, या मतलब इस, लकुटी मतलब लाठी, लकड़ी के लिए कहा गया है, कामरिया मतलब कंबल, तीहू, तीहू मतलब तीनों, तजी मतलब छोड़ दूं, त्याग दूं, आठू सिद्धि, आठ सिद्धियां होती हैं, अलौकिक शक्तियां होती हैं आठ, जो लोग सिद्धियां प्राप्त करते हैं तपस्या करके, तो वो आठ सिद्धियां हैं। अणिमा है, महिमा है, गरिमा है, लघिमा है, प्राप्ति है, प्राकाम्य है, इंछित्व है, वाशित्व है। ये आठ सिद्धियां हैं, आठ अलौकिक शक्तियां हैं जिनके नाम लिए हैं उन्होंने। नवोनिधि, नवनिधियां हैं, पदम है, महापदम, शंख, मकर, कच्छप, मुकुंद, कुंद, नील, खर्व, ये कुबेर की नौ निधियां हैं, नौ खजाने हैं कुबेर के। गाई मतलब गाय, बिसारो मतलब बुला दूं, तड़ाग मतलब तालाब, निहारो मतलब देखूं, कोटिक मतलब करोड़ों, कलदोत, कलदोत होता है सोने चांदी के महल जो होते हैं, करील कंटीली झाड़ियां, वारो मतलब न्योछावर करूं। ध्यान से सुनिएगा रसखान जी क्या कह रहे हैं इसमें कि कवि ने श्री कृष्ण के प्रति अपने अनन्य प्रेम को प्रकट किया है कि वो हर अवस्था में क्या चाहते हैं, ब्रज क्षेत्र और अपने इष्ट को, अपने इष्ट देवता श्री कृष्ण को प्राप्त करना चाहते हैं। तो इसलिए कवि रसखान क्या कहते हैं, या लकुटी अरु कामरिया पर राजती हूँ पुर को तजी डारो, डारो मतलब छोड़ दूं, कहता मेरे मेरे लिए इतना मायने नहीं रखता। तो कवि रसखान कहते हैं कि मैं ब्रज क्षेत्र में श्री कृष्ण के ग्वालों की गौओं को चराने के लिए प्रयुक्त इस लाठी और उनके द्वारा ओढ़े जाने वाले काले कंबल के बदले क्या करूं, तीहूपुर, तीनों लोगों का, तीनों लोकों का, लोगों का नहीं, तीनों लोकों का राज्य त्याग दूं। तो ये रसखान जी ने बहुत बड़ी बात यहाँ पर कह दी। तो वो श्री कृष्ण के लिए कुछ भी करना चाहते हैं, मतलब देख लो एक मुसलमान कवि है लेकिन उनका कितना विश्वास है। तो कवि रसखान जी ने क्या कहा है, बिसारो मतलब बुला दूं, तजी डारो मतलब त्याग दूं, तो उन्होंने त्याग दिया। तो इसलिए उन्होंने कहा है कि जो भी श्री कृष्ण की ग्वाले के रूप में प्रयुक्त लाठी है, जो काला कंबल है, उस पर तो मैं तीनों लोगों के राज्य को त्याग सकता हूँ। यानी कि जो लाठी और कंबल है वो राजपाट से ज्यादा महत्वपूर्ण है। आठों सिद्धि नवो निधि के सुखनंद की गाय चराई बिसारो। अब कहता है कि इस संसार में आठ प्रकार की सिद्धियां हैं और नौ प्रकार की निधियां मानी जाती हैं, तो मैं नंद बाबा की गौओं को चराने के बदले ये आठों सिद्धियां और नौ निधियों के सुख भी बुला दूं। रसखान कबो इन आंखिन सो। अब रसखान जी क्या कह रहे हैं? रसखान कबो इन आंखिन सो ब्रज के बन बाग तड़ाग निहारो, कि मैं ब्रज क्षेत्र के वनों, बागों और तालाबों को अपनी आंखों से कब निहार पाऊंगा, कब देख पाऊंगा। उनकी मतलब ललक हो रही है उन्हें कि ये सुख कब मिल पाएगा। कि जब से मैंने अपनी इन आंखों से ब्रजभूमि के वन देखे हैं, बाग देखे हैं, तालाब देखे हैं, इनके दर्शन किए हैं, तब से मुझे कहता है अन्य सारे सुख जो हैं, जितने भी संसारिक सुख है, वो सारे व्यर्थ प्रतीत होते हैं। इसीलिए रसखान जी क्या कह रहे हैं कि मैं कब देख पाऊंगा, मैं ब्रज क्षेत्र में कोटि के कलदोत के धाम क्रील के कुंजन ऊपर वारो, कि मैं ब्रज क्षेत्र में उगी जो क्रील की कंटीली झाड़ी हैं उन पर करोड़ों महलों को न्यौछावर कर दूं। यानी कि यमुना नदी के तट पर खड़े जो करील कदम्ब के वृक्ष हैं उनके ऊपर कितने ही सोने के महल मैं न्यौछावर कर सकता हूँ। भाव ये है कि जो सुख ब्रज के प्राकृतिक सौंदर्य को निहारने में है वह संसारिक वस्तुओं में दूर दूर तक नहीं है। इसलिए तो उन्होंने कहा है कि तीनों लोगों के शासन का सुख त्यागने को तैयार हैं। किसके लिए? एक श्री कृष्ण की लाठी के लिए और एक कंबल के लिए, क्योंकि कवि को ना कृष्ण की वस्तुएं अधिक महत्व की प्रतीत होती हैं। इसीलिए वो नंद बाबा की गायों को चराने में जो सुख पर हासिल कर रहे हैं, उन्हें लग रहा है कि ये आठों प्रकार की सिद्धियों को भी पाकर नहीं मिल सकता और ना ही नौ प्रकार की निधियों में मिल सकता है, क्योंकि नंद की गायों को चराने का जो सुख है वो सर्वोपरि है। इसीलिए ब्रजभूमि को निहारने के बाद उसे संसारिक वस्तुओं में कोई दम प्रतीत ही नहीं हो रहा है कवि को। उसे ब्रज के बाग बगीचों, तालाबों, नदी में विशेष आकर्षण प्रतीत हो रहा है। इनके सामने जो सोने के महल है वो भी व्यर्थ लग रहे हैं। तो रसखान जी का कृष्ण की जितनी भी वस्तुएं हैं या उनसे संबंधित जितने भी स्थल हैं उनके प्रति जो अटूट प्रेम अभिव्यक्त हुआ है उस क्या दिखाता है? वो यही दिखाता है कि श्री कृष्ण के प्रति कवि का, रसखान जी का कितना लगाव है, वो कितना ब्रजभूमि के प्रति अपना लगाव दिखा रहे हैं। और संसारिक वस्तुओं का जो आकर्षण है इन सब के सामने क्या है? तुच्छ है। आगे बढ़े। मोर पखा सिर ऊपर राखियो, गुंज की माला गरे पहिरोगी, ओड़ी पितंबर लै लकुटी, बन गोदन ग्वारिन संग फिरूंगी, भाव तो वो ही मेरो रसखानी, सो तेरे कहे सब स्वांग करूंगी, या मुरली मुरलीधर की अदरान धरी अदरान ना धरूंगी। तो कवि रसखान द्वारा जो रचित ये सवैया है, इसमें एक गोपी क्या कर रही है, दूसरी गोपी के कहने पर श्री कृष्ण का पूरा स्वांग करने को तैयार हो गई है, पर बांसुरी को अपने होठों पर रखने को तैयार नहीं होती है। ऐसा क्यों, वो बताया गया इस सवैये में। देखिए, मोर पखा मतलब मोर पंख, गुंज मतलब वो गुंची होती है ना, गरे मतलब गला, पीताम्बर मतलब पीला वस्त्र, लकुटी लाठी, गोदन गायों का धन जिसे गोदन कहते हैं, मुरली बांसुरी, मुरलीधर मुरली धारण करने वाले कौन है? श्री कृष्ण भगवान, लॉर्ड कृष्णा। अदरा यानी कि हमारे होठ, स्वांग मतलब नकल करना, पीताम्बर मतलब पीले वस्त्र, ग्वारिन मतलब ग्वारनी मतलब ग्वालिन, और गरे का मतलब मैंने बता दिया आपको गले, और पहिरोंगी मतलब पहनूंगी। अब ध्यान से सुनिए, गोपियां श्री कृष्ण के लिए कोई भी रूप धारण करने को तैयार हैं, तो इसमें मोर पखा सिर ऊपर राखियो, गुंज की माल करे पहिरोगी। अब गोपियां श्री कृष्ण की भक्ति में इतनी वशीभूत हो गई हैं, वश में आ गई हैं कि श्री कृष्ण का स्वांग भरने को तैयार हो गई हैं। तो यही वर्णन करते हुए एक गोपी क्या कह रही है दूसरी गोपी के कहने पर श्री कृष्ण की वेशभूषा पहनकर कृष्ण का रूप धारण करने को तैयार है। वो कह रही है कि मोर पखा सिर ऊपर राखियो, कि मैं अपने सिर पर मोर का पंख लगा लूंगी, गुंज की माल गरे पहरोगी और गले में गुंजों की माला भी पहन लूंगी। ओढ़ी पीताम्बर ले लकुटी बन गोदन, कि मैं श्री कृष्ण का पीताम्बर भी ओढ़ लूंगी, पीले वस्त्र भी ओढ़ लूंगी, और उनके समान हाथ में लाठी लेकर गायों और ग्वालों के साथ भी फिर लूंगी, गोदन गवारनी संग फिरूंगी। भाव तो वो ही मेरो रस खानी, सो तेरे कहे सब स्वांग करूंगी। तो हे सखी, तुझे जो कुछ भी अच्छा लगता है वह सब तेरे कहने से मैं स्वांग करने को, नकल करने को तैयार हूँ, अर्थात तेरे कहे अनुसार श्री कृष्ण का रूप धारण कर लूंगी। पर या मुरली मुरलीधर की अदरान धरी अदराना धरूंगी, पर मैं अदरा मतलब होठों, मैं अपने होठों पर श्री कृष्ण द्वारा बजाई जाने वाली जो बांसुरी है उसको कतई नहीं रखूंगी। रसखान जी कह रहे हैं कि गोपी जो है वो अपनी सखी से कह रही है कि श्री कृष्ण मेरे मन को बड़े प्रिय हैं, इसके लिए तो मैं तुम्हारी कसम खाने को भी तैयार हूँ, मैं उनके लिए सब प्रकार के रूप धर लूंगी, परंतु श्री कृष्ण के होठों पर लगी रहने वाली इस मुरली को मैं अपने होठों पर कभी नहीं रखूंगी। यहाँ गोपी की ना यो एक चिढ़ है, किस बात की? वो श्री कृष्ण के लिए सब कुछ कर सकती है, पर मुरली को अपना दुश्मन मान रही है, सोत मान रही है, इसलिए अपने होठों पर नहीं लगा सकती उसको। गुंजों की माला भी पहन सकती है, पीले वस्त्र भी पहन सकती है, मोर पंख मोर पंख का मुकुट भी धारण कर सकती है, हाथों में लाठी लेकर ग्वालों के साथ गायें चराने को भी, वन वन जाने को, फिरने को भी तैयार है। श्री कृष्ण को खुश करने के लिए वो सारे प्रकार के स्वांग करने को तैयार है, सारी नकलें करने को तैयार है, लेकिन एक मुरली ऐसी है जिसे गोपी अपने होठों से नहीं लगाना चाहती, क्योंकि वह मुरली को अपनी सोत मानती है, जो सदा श्री कृष्ण के होठों से लगी रहती है, इसलिए वो उसे अपना शत्रु मानती है और उसे अपने होठों पर नहीं लगाना चाहती। तो गोपियों का श्री कृष्ण के प्रति निश्चल प्रेम प्रकट हुआ है यहाँ पर। तो रसखान जी ने श्री कृष्ण के प्रति गोपियों के जो निस्वार्थ प्रेम का चित्रण किया है उसके बारे में सवैये में बताया गया कि गोपियां श्री कृष्ण के लिए कोई भी रूप धारण करने को तैयार है। मोर पखा मोर के पंखों से बना मुकुट होता है जिसे श्री कृष्ण अपने सिर पे धारण करते हैं। तो बस यही इस सवैये में बताया कि मुझे इससे चिढ़ है, गोपी बांसुरी को अपनी सोत मानकर उससे ईर्ष्या करती है, इसलिए उसे अपने होठों से नहीं लगा सकती। चलिए आगे बढ़िए। अगला सवैया है, काननी दे अंगुरी रही बो, जब ही मुरली धुनी मंद बजे हे, मोहनी तानन सोरस खानी, अटा चढ़ी गोदन गहे तो गहे, टेरी कहो सिगरे ब्रज लोगनी, काल्ही को कितनो समुझे हे, मायरी वा मुख की मुस्कानी, संहारी न जहे न जहे न जहे। काननी मतलब कानों में, मुरली मतलब बांसुरी, मंद मतलब धीमी, अटा मतलब अटारी, अट्टालिका जिसे कहते हैं, जहाँ कोठा कह सकते हैं, पंजाबी में हम कोठा कहते हैं, कोठे ते जाना है वैसे कह सकते हैं। टेरी आवाज़ लगाना, पुकारना, सिगरे, सिगरे मतलब सारे, वा मतलब उस। तो ये शब्दार्थ हैं। संहारी ना जहे मतलब not kept, संभाली नहीं जा रही, ठीक है। और धुनी का मतलब आपको बता दिया, ध्वनि, रहिबो मतलब रहते हैं, मोहनी मतलब मनमोहक। तो इसमें कृष्ण की मुरली की धुन और उनकी मुस्कान का जो अचूक प्रभाव है और गोपियों की जो विवशता है उसका वर्णन रसखान जी ने किया है। तो रसखान उस स्थिति का चित्रण करते हैं, काननी दे अंगुरी रही बो जब ही मुरली धुनी मंद बजे है, कि जब श्री कृष्ण मुरली को मंद मंद ध्वनि से बजाते हैं तब गोपियां क्या करती हैं, कानों में उंगली दे देती हैं। क्यों? क्योंकि ये जो मुरली की धुन है ये उन्हें विवश कर देती है। मोहनी, गोपियां ना तब अपने कानों में उंगली दे देती हैं जब उनके कानों में श्री कृष्ण की मुरली की मंद मंद ध्वनि सुनाई पड़ती है। श्री कृष्ण की जो बांसुरी है, मोहनी तानन सो रस खानी अटा चढ़ी गोदन गहे तो गहे, कहता है बांसुरी की जो मनमोहक तान है उसको सुनने के लिए क्या करती हैं, उन्हें घर के ऊपर अटा पर चढ़ने को विवश होना पड़ता है, मतलब ऊपर जाना पड़ता है, छत पे जाना पड़ता है, क्योंकि श्री कृष्ण की बांसुरी की मोहिनी तान सुनकर गोपियां अपने घर की अटारी पे चढ़ती हैं, इसलिए ताकि वो श्री कृष्ण के दर्शन भी कर सकें। जी हाँ, आगे बताया है कि सुनने तेरी कहो सिगरे ब्रज लोगनी, काली को कितनो समझे, कि सारे ब्रजवासियों को, सिगरे मतलब सारे, ब्रज लोगनी मतलब ब्रजवासियों को पुकार कर, भले ही कितना कहो, कहू कितनो समझे, भला वो कहाँ समझने वाले हैं। कहता कितने भी ब्रजवासियों को, ब्रज के लोगों को समझा लो, पर वो नहीं सुनते, क्योंकि श्री कृष्ण पे मुग्ध हैं वो। श्री कृष्ण ने अपने वश में कर रखा है सबको, क्योंकि श्री कृष्ण की मुस्कान और मुरली की धुन है ही इतनी प्यारी कि सारे मुग्ध हो जाते हैं। इसीलिए मायरी वा मुख की मुस्कानी संहारी न जहे न जहे न जहे, कि ये गोपी दूसरी से कहती है कि श्री कृष्ण के मुख की मुस्कान इतनी प्यारी है कि वह हमसे संभाली नहीं जाती। तो गोपियाँ श्री कृष्ण की मुस्कान से अत्यधिक प्रभावित होती हैं और वह मुस्कान उन पर बुरी तरह छा जाती है, बुरी तरह, और ये मुस्कान जो है वो उनसे संभाली नहीं जाती। और जितने भी ब्रज के लोग हैं वो कृष्ण की मुरली और उनसे इतने प्रभावित हैं कि वो और कुछ समझना ही नहीं चाहते हैं। बस यही था। और कृष्ण की मुरली की मोहक धुन की भी बात बता दी, उनकी मुस्कान के अचूक प्रभाव का भी वर्णन कर दिया और गोपियों की विवशता का भी सुंदर सा चित्रण कर दिया गया है। तो इस तरह बच्चों चार रसखान जी के सवैये थे, या छंद कह लीजिए। इन चारों सवैयों में जो भी रसखान जी ने अपने भाव अभिव्यक्त किए हैं उनको अच्छे से समझिए, उनको अच्छे से जानिए, और कहीं भी कोई परेशानी हो तो कमेंट बॉक्स में बेझिझक लिख दीजिए। आगे मैंने आपको पाठ्यपुस्तक के प्रश्न उत्तरों के साथ साथ अन्य इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर भी दे दिए हैं। फिर भी आपको कुछ और पूछना हो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी, मेरे को ऐसी उम्मीद है। चलिए आपको जल्द ही मिलते हैं आप नई वीडियो के साथ। Till then good bye.